केरल प्रदेश कांग्रेस समिति के प्रमुख k sudhakaran ने देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की तारीफ करते करते कुछ ऐसा कह दिया जिसने कांग्रेस के नेताओं को भी बंगले झांकने के लिए मजबूर कर दिया है। उन्होंने कहा कि नेहरू एक महान नेता थे। उन्होंने RSS नेता श्यामा प्रसाद मुखर्जी को अपने मंत्रिमंडल में शामिल कर उदारता दिखाई थी। सुधाकरन ने कहा कि नेहरू लोकतांत्रिक चेतना के उच्चतम स्तर के प्रतीक हैं, जिन्होंने BR Ambedkar को कानून मंत्री बनाया। वो इतने उदार थे कि अपनी कैबिनेट में RSS नेता श्यामा प्रसाद मुखर्जी को मंत्री बनाया। इतने दरियादिल कि सांप्रदायिक फांसीवादियों से भी समझौता कर लिया। सुधाकरन कन्नूर के लोकसभा सांसद भी हैं। उन्होंने ये बयान जवाहरलाल नेहरू की जयंती पर ही दिया है। सुधाकरन के बयान के बाद केरल में राजनीतिक सरगर्मी बढ़ गई है। कांग्रेस के प्रमुख सहयोगी मुस्लिम लीग और सत्तारूढ़ CPM ने उनके बयान की आलोचना की है। मुख्यमंत्री विजयन ने सुधाकरन के बयान की आलोचना करते हुए उन पर कांग्रेस को संघ परिवार के खेमे में ले जाने की कोशिश करने का आरोप लगाया। वहीं ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के वरिष्ठ नेता MK Munir ने सुधाकरन की टिप्पणी की आलोचना करते हुए इसे लोगों को उकसाने और फांसीवादियों को खुश करने वाला बताया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने स्पष्ट कर दिया है कि जिन कांग्रेसियों की RSS का समर्थन करने वाली सोच है, उन्हें पार्टी छोड़ देनी चाहिए।